हम देखते हैं कि गोकू उस डीमन रेल्म के अंदर हर्ट्स के साथ होता है। उन दोनों को वहां पर बहुत सारी पावरफुल शक्तियों का आभास हो रहा था। गोकू ये सब महसूस करने के बाद कहता है, हे हर्ट्स, क्या तुम ये महसूस कर पा रहे हो? ये जगह तो बहुत ही ज्यादा अजीब है। फिर हर्ट्स कहता है, मैं जानता हूँ, लेकिन हमें कुछ भी करके उस क्रिस्टल को हासिल करना होगा। हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। अगर हमने ये नहीं किया तो इससे बहुत बड़ा फर्क हमारे लाइफ साइकिल पर पड़ेगा, और अगर हमने ये कर लिया तो हम फिर से अपनी दुनिया में लौट पाएंगे। मुझे पता है कि ये काम बहुत ही मुश्किल है, लेकिन हमें ये करना ही होगा। फिर गोकू कहता है, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो हर्ट्स, मुझे भी हर हाल में जिंदा होना है, तो यहाँ पर जो भी खतरा आएगा हम उसका सामना करेंगे। फिर हमें वेजिटा का सीन दिखाया जाता है जो कि कैप्सूल कॉप में था, और तभी उसके पास ट्रंक्स आता है और उससे कहता है, हे डैड, आखिर आप क्या सोच रहे हैं? इस पे वेजिटा कहता है, कुछ नहीं ट्रंक्स, तुम्हें ये बात समझ नहीं आएगी। फिर वेजिटा मन ही मन सोचता है, पता नहीं आखिर बारडॉक कहाँ होगा और वो कब लौटेगा। तभी हम देखते हैं कि हमें बारडॉक का सीन दिखाया जाता है। हम देखते हैं कि वो काफ़ी परेशान होता है, वो जेनोसामा के पैलेस पर होता है और वो सोचता है कि मैं उसे अपनी सारी बातें बताऊंगा, लेकिन हम देखते हैं कि जेनोसामा वहां पर नहीं होते हैं और वो अब तक नहीं लौटे थे। इसके बाद फिर बारडॉक आगे जाने का सोचता है और वहां से पृथ्वी पर जाने के लिए निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि हमें गोहान का सीन दिखाया जाता है जो कि हेल्थ चेम्बर में था और वो बिल्कुल ठीक होकर बाहर निकल जाता है और कहता है, हे बुल्मा, मैं अब बिल्कुल अच्छा महसूस कर रहा हूँ। फिर बुल्मा कहती है, गोहान तुम काफ़ी जल्दी ठीक हो गए। इस पे गोहान कहता है, हाँ क्योंकि मैं एक सैयन हूँ और मैं पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो गया हूँ। इसके बाद हम देखते हैं कि हमें फिर वेजिटा का सीन दिखाया जाता है जो कि बाहर होता है। गोहान वेजिटा के पास जाता है और उससे कहता है, हे वेजिटा, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, चलो अब हम ट्रेनिंग करते हैं। और गोहान जैसे ही ये बात कहता है, हम देखते हैं वो अचानक से जमीन पर गिर जाता है। वेजिटा और बुल्मा ये देखकर काफी चौंक जाते हैं। वेजिटा गोहान के पास जाता है और उससे कहता है, गोहान तुम्हें क्या हुआ, उठो गोहान। फिर वेजिटा बुल्मा से कहता है, बुल्मा गोहान को क्या हुआ, ये तो हेल चेम्बर से अभी अभी बाहर निकला था, तो ऐसा अचानक कैसे हो गया? इस पे बुल्मा कहती है, मुझे नहीं पता वेजिटा, आखिर ऐसा कैसे हुआ। इसके बाद हम देखते हैं कि बारडॉक वहां पर आ जाता है और वेजिटा उसे देखकर कहता है, बारडॉक तुम यहाँ पर। फिर बारडॉक कहता है, हे वेजिटा, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। फिर वेजिटा कहता है, हम बातें बाद में करेंगे बारडॉक, पहले गोहान को देखो, इसे अचानक क्या हुआ है, ये बेहोश हो गया है, जबकि ये अभी अभी हेल चेम्बर से बाहर निकला था, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? इस पे बारडॉक कहता है, वेजिटा मैं जानता हूँ गोहान को क्या हुआ है। इस पे वेजिटा कहता है, क्या तुम आखिर ये कैसे जानते हो? फिर बारडॉक कहता है, वेजिटा मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है, लेकिन अकेले में। फिर वेजिटा कहता है, ठीक है बारडॉक। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वेजिटा बारडॉक के साथ अकेले बात करने के लिए चला जाता है और तभी हम देखते हैं हमें फू का सीन दिखाया जाता है जो कि काफ़ी खुश होता है और कहता है, आखिरकार मैंने वो सीरम बना ही लिया। फिर डेमिग्रा फू से कहता है, क्या बात है फू, तुम तो बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहे हो।
लेकिन मुझे ये बताओ कि ये सीरम आखिर तुम किस काम में इस्तेमाल करोगे। इस पर फू कहता है, मैं तुम्हें ये अभी नहीं बता सकता, लेकिन बहुत ही जल्द तुम्हें ये सब पता चल जाएगा कि मैं इससे क्या करने वाला हूँ। तभी वहां पर अचानक से मोरो और हर्ट्स आ जाते हैं और फिर इसके बाद मोरो कहता है, मुझे अच्छे से पता है कि तुम आखिर क्या करने वाले हो। इस पे फू कहता है, ये तुम आखिर क्या बकवास कर रहे हो, मैंने अभी तक इसके बारे में किसी को भी नहीं बताया है, तो तुम इसके बारे में कैसे जान सकते हो, बेकार की बकवास करना बंद करो। फिर मोरो कहता है, मैं तुम्हें बता दूं कि मैं सच कह रहा हूं, मैं जानता हूं कि तुम इस दवाई के बारे में बात कर रहे हो, मैं तुम्हें बता दूं कि मैं भविष्य देख सकता हूं, समझे। फिर फू कहता है, अच्छा तो ऐसी बात है, मुझे बताओ मेरा प्लान सक्सेसफुल होगा या नहीं। फिर मोरो कहता है, मैं तुम्हें अभी इसके बारे में कुछ भी नहीं बताने वाला, लेकिन मैं तुम्हें इतना ज़रूर बताऊंगा कि तुम पर जान का खतरा आने वाला है, तो तुम्हें उसके लिए तैयार होना होगा। इस पे फू कहता है, मुझे किसी भी खतरे से डरने की ज़रूरत नहीं है। फिर मोरो कहता है, मुझे पता है तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, लेकिन तुम्हारी स्पेशल पावर भी उस समय काम नहीं आएगी। फू उसकी ये बात सुनकर काफी चौंक जाता है और उससे कहता है, तुम इसके बारे में कैसे जानते हो, मेरे उस स्पेशल पावर के बारे में किसी को भी नहीं पता। इस पे मोरो कहता है, मैंने तुमसे कहा ना मैं भविष्य देख सकता हूँ, तुम्हें भी थोड़ा संभल कर रहना होगा। फिर फू कहता है, ठीक है मैं समझ गया, अब मैं अच्छे से जानता हूँ मुझे अब क्या करना है और बहुत ही जल्द मैं अपने प्लान को अंजाम दूंगा। इसके बाद हम देखते हैं हमें बारडॉक का सीन दिखाया जाता है जो कि वेजिटा से अकेले में बात कर रहा होता है। बारडॉक वेजिटा से कहता है, वेजिटा मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं ये बात अच्छे से जानता हूँ कि गोहान को क्या हुआ है। फिर वेजिटा कहता है, मुझे बताओ बारडॉक आखिर बात क्या है। फिर बारडॉक कहता है, वेजिटा गोहान को एक बहुत ही सीरियस हार्ट की बीमारी है। इस पे वेजिटा कहता है, क्या तुम आखिर कहना क्या चाहते हो कि जैसे कैकरॉट को हार्ट की बीमारी हुई थी वैसे ही गोहान को भी हार्ट की बीमारी है? इस पे बारडॉक कहता है, क्या ये तुम क्या कह रहे हो, क्या कैकरॉट को भी हार्ट की बीमारी थी? फिर वेजिटा कहता है, हाँ कैकरॉट को भी हार्ट की बीमारी थी, उसका इलाज उस वक्त नहीं हो सकता था, लेकिन मेरा बेटा जो कि भविष्य से आया था फ्यूचर ट्रंक्स, उसके टाइमलाइन में इसका इलाज बन चुका था, उसी ने कैकरॉट की जान बचाई थी। इसके बाद बारडॉक कहता है, नहीं वेजिटा, ये उस बीमारी से बहुत ज्यादा अलग है, इसका इलाज बिल्कुल भी संभव नहीं है। फिर वेजिटा कहता है, तुम ये बात इतनी आसानी से कैसे कह सकते हो, इसका इलाज कैसे संभव नहीं है? फिर बारडॉक कहता है, क्योंकि वो हार्ट की डिजीज मुझे भी है वेजिटा। ये सुनकर वेजिटा बहुत ज्यादा चौंक जाता है और कहता है, ये तुम क्या कहे जा रहे हो बारडॉक? फिर बारडॉक कहता है, तुमने बिल्कुल सही सुना वेजिटा, इसका कोई भी इलाज नहीं है और ना ही इस पर कोई दवा काम करेगी, चाहे वो कैसे भी क्यों ना हो। इस पे वेजिटा कहता है, इसका मतलब तुम और गोहान मरने वाले हो? फिर बारडॉक कहता है, हाँ वेजिटा, हमारे पास ज्यादा समय नहीं बचा है। फिर वेजिटा कहता है, लेकिन आखिर क्यों, इसका कोई तो इलाज होगा। फिर बारडॉक कहता है, वेजिटा एक रास्ता है जिससे कि ये सब ठीक हो सकता है, लेकिन हमें उसके लिए थोड़ा वक्त चाहिए होगा। इस पे वेजिटा कहता है, तो बताओ मुझे आखिर वो क्या है। फिर बारडॉक बताता है, हमें जेनोसामा के पैलेस के अंदर जाना होगा, वहाँ पर एक डीप सर्वाइवल पोल है, हमें उसके अंदर जाना होगा और जब हम उसे क्रॉस करके बाहर आएंगे तो हम ठीक हो जाएंगे। फिर वेजिटा कहता है, ठीक है बारडॉक, चलो वहीं चलते हैं। इस पे बारडॉक वेजिटा से कहता है, वेजिटा हमें वहाँ कुछ दिन लग सकते हैं और उस दौरान मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर कोई भी खतरा आए, तुम वहाँ पर नहीं जा सकते, तुम्हें यहीं पर रहकर सब कुछ संभालना होगा। अगर हम सभी वहाँ पर चले गए तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इस पे वेजिटा कहता है, ठीक है बारडॉक, जैसा तुम कहो। इसके बाद हम देखते हैं कि बारडॉक वहां से गोहान को लेकर जेनोसामा के पैलेस पर चला जाता है और वेजिटा उधर मन ही मन सोच रहा होता है कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, इतनी सारी प्रॉब्लम अभी ही आनी थी और मैं यहाँ कैप्सूल कॉप में ट्रेनिंग कर रहा हूँ। वेजिटा मन ही मन बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और सोच रहा होता है इस ट्रेनिंग से कुछ भी नहीं होने वाला। तभी वेजिटा पिकलो के पास चला जाता है और कहता है, मेरी बात सुनो पिकलो, मैं टाइम चेम्बर के अंदर ट्रेनिंग करने के लिए जा रहा हूँ, तब तक तुम्हें यहाँ सबका ध्यान रखना होगा कि पृथ्वी पर कोई भी गड़बड़ ना हो। इस पे पिकलो कहता है, ठीक है वेजिटा, जैसा तुम कहो। और ये कहने के बाद वेजिटा टाइम चेम्बर के अंदर चला जाता है ट्रेनिंग करने के लिए। और उधर हम देखते हैं बारडॉक डीप होल के सामने गोहान को लेकर खड़ा होता है और उससे कहता है, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो गोहान, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। और इसके बाद हम देखते हैं कि हमें फू का सीन दिखाया जाता है जो कि कह रहा होता है, आखिरकार वो वक्त आ गया। इस पे डेमिग्रा कहता है, फू बताओ हमें क्या करना है। फिर फू कहता है, तुम्हें कुछ भी नहीं करना है डेमिग्रा, जो करना है अब मैं करूंगा, बस तुम मेरे साथ चलो। ये कहने के बाद हम देखते हैं कि फू अर्थ पर डेमिग्रा के साथ पहुंच जाता है और कहता है, आखिरकार वो वक्त आ ही गया, अब होगी असली तबाही। हम देखते हैं कि फू के साथ एक ओजारू सैयन होता है जो कि काफी ज्यादा ताकतवर था। इसके बाद हम देखते हैं फू उस ओजारू सैयन से कहता है, तुम यहीं पर रुको, मैं अभी आता हूँ। और इसके बाद फू अपने सीरम का इस्तेमाल करता है जिसकी वजह से चारों तरफ धुआं फैल जाता है। और तभी फू कहता है, अब आखिरकार वो वक्त आ गया। इसके बाद हम देखते हैं कि फू उस ओजारू सैयन से कहता है, चलो तुम्हारे काम करने का वक्त आ गया। इसके बाद हम देखते हैं कि वो ओजारू सैयन काफी जोर से चिल्लाता है जिसकी वजह से पृथ्वी के सभी लोग डर जाते हैं। और तभी हम देखते हैं कि उसके चिल्लाने के बाद पृथ्वी के सारे लोग ओजारू फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। फू ये देखकर कहता है, आखिरकार मेरा एक्सपेरिमेंट काम कर गया, मैंने सभी लोगों को ओजारू बना ही दिया और ये लोग कभी भी नॉर्मल नहीं हो पाएंगे और ये सभी के सभी लोग काफी ताकतवर हैं। अब होगी असली तबाही शुरू, मैं पूरे ब्रह्मांड को ओजारू फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर दूंगा और वो सभी लोग मेरे काबू में होंगे। <laughs>